नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। फ्रेंड्स, आज इस छोटे से वीडियो में मैं अपने Dome tweeter को ओपन करके दिखाऊंगा और साथ में आप लोगों को मल्टीमीटर के ज़रिए इसको चेक करके भी दिखाने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों मैंने आप लोगों को अभी तक अपने Woodstock के amplifier, इक्वलाइजर और speaker बॉक्स के सभी पार्ट्स ओपन करके दिखा दिए हैं। अब मैं आप लोगों को वन बाय वन इन सभी पार्ट्स को चेक करके भी दिखाने वाला हूं कि क्या ये फंक्शन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हालांकि आप लोगों को यूट्यूब पे बहुत सारे जो वीडियो मिलते हैं वो जो इन्फॉर्मेशन देते हैं वो मेरे को थोड़ी सी डाउटफुल लग रही है। मैं आप लोगों को जो बताने वाला हूँ आप लोगों को बहुत इंटरेस्टिंग और जेन्युइन लगने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये जो Dome tweeter मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, इस Dome tweeter से मुझे हाई फ्रीक्वेंसी मिसिंग नज़र आ रही है, यानी कि जब मैं इसको चला के देख रहा हूँ तो मुझे tweeter की आवाज़ नहीं आ रही है। तो मुझे कहीं ना कहीं इस पर डाउट है कि ये सही है कि नहीं है, क्या चीज़ इसकी ख़राब है ये देखने वाले हैं। क्या इसकी कोयल ख़राब हो गई है या फिर इसके कनेक्शन लूज़ हो चुके हैं या फिर crossover से इसका कैपेसिटर ख़राब हो चुका है, ये देखने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, इसकी कनेक्टिविटी तो मेरे को यहाँ पर ओके लग रही है, कनेक्शन इसके बिल्कुल सही लग रहे हैं जो भी इसमें लगे हुए हैं, लेकिन इसका crossover के ज़रिए भी मैं इसको चेक करने वाला हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आप लोगों को इसकी कनेक्टिविटी चेक करा रहा हूँ, यानी कंटिन्यूटी चेक करा रहा हूँ मल्टीमीटर से कि इसके कॉइल के कनेक्शन सही है कि नहीं है। जनरली जब आप जाते हैं कोई भी चीज़ लेने के लिए तो लोग ऐसे कंटिन्यूटी चेक कराते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये तरीका सही है कि नहीं है। आप लोगों को मैं सामने दिखा रहा हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों को कंटिन्यूटी ओके मिली, लेकिन ये तरीका बिल्कुल सही नहीं है। ऐसे हम लोगों को कोई भी कोयल चेक नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी जो इसके कनेक्शन आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं वो कनेक्शन crossover तक जा रहे हैं, यानी कि यहाँ पर जब आप इसकी कंटिन्यूटी चेक करते हैं तो वो आप लोगों को कोयल के साथ साथ इस वायर की भी कंटिन्यूटी दिखाता है, यानी कि आपकी वायर जो है crossover में जाके उसकी कंटिन्यूटी ओके हो जाती है। तो आप लोगों को मल्टीमीटर के ज़रिए ये tweeter जो है ओके ही नज़र आने वाला है यहाँ पर। लेकिन अभी आप देखिए, मैं इसके ये जो कनेक्शन लगे हुए हैं इसके कनेक्शन को हटाकर आप लोगों को दोबारा से कंटिन्यूटी चेक कराता हूँ। ये इसका डोम देखिए, डोम आपको आगे से ये जो पिचका हुआ है ये भी आप लोगों को बताता हूँ कि ये कैसे दबा हुआ डोम ठीक हो सकता है। ये भी इस छोटे से वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले तो दोस्तों मैं इस Dome tweeter के कनेक्शन को निकाल के दिखा रहा हूँ आप लोगों को। फ्रेंड्स, जब आप बहुत पुरानी चीज़ के कनेक्शन को निकालते हैं आप लोगों को उसकी पिक्चर ले लेनी चाहिए ताकि आप लोगों को पता चले कि कौन सी वायर कहाँ लगी थी, क्योंकि Woodstock के इस बहुत पुराने Dome tweeter में पॉजिटिव नेगेटिव के सिंबल्स नहीं बने हैं, लेकिन मैंने देख लिया है अच्छे से और इसकी पिक्चर भी ले ली है कि इसके कनेक्शन कैसे हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने डिस्कनेक्ट कर लिया है। अब आप लोगों को मैं इसकी कॉइल की कंटिन्यूटी चेक कराता हूँ अपने मल्टीमीटर से।
फ्रेंड्स, कंटिन्यूटी के अकॉर्डिंग तो ये tweeter ठीक है, लेकिन इसमें से आवाज़ बहुत कम आ रही है। मैं अभी आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ और आगे भी वीडियो में बताऊँगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स, Woodstock कंपनी का ये बहुत पुराना dome tweeter चल तो रहा है, लेकिन इसमें से आवाज़ जो है बहुत ही ज़्यादा कम आ रही है। इसकी हाई फ्रीक्वेंसी की जो डेसिबल है वो बहुत ही ज़्यादा कम निकल रही है। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये जो tweeter है सही नहीं है। ये देखिए, मैंने अपने soundking के amplifier का वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा रखा है। इस tweeter की वाटेज के अकॉर्डिंग ये काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम है और आप लोग मेरे बैलेंस, बास और ट्रेबल स्विच की पोजीशन भी दे सकते हैं। मैंने ट्रेबल भी हाई रखा है। इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर है। अभी मैं आगे वीडियो में आप लोगों को इस dome tweeter को ओपन करके भी दिखाता हूँ कि इसकी कॉइल में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये हम चेक करते हैं अभी इसमें। इसके फ्रंट में जो ये थ्री स्क्रू लगे हुए हैं, इनको ऊपर करने के बाद ये dome tweeter ओपन हो जाएगा। dome tweeter के अंदर कुछ ज़्यादा पार्ट नहीं होते हैं। इसके अंदर बेसिकली एक तो मैग्नेट का पार्ट्स होता है और दूसरा पार्ट्स आप देख रहे हैं मैग्नेट के साथ साथ इसमें एक कॉइल होती है और कॉइल होल्डर के ऊपर ही हमारे को प्लास्टिक का इसका एक कैप लगा हुआ है। कॉइल की कंडीशन जो है देखने में बहुत सही लग रही है, कॉइल ख़राब नज़र नहीं आ रही है। इसका ये जो डोम दबा हुआ था इसको आप इस तरीके से ठीक कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आप ये आपको ठीक करके दिखाया। ज़्यादा कुछ होता नहीं है इसके अंदर। और ये देखिए, इसकी कॉइल मैं आप लोगों को फोकस करके दिखा रहा हूँ। देखने में ये बिल्कुल सही लग रही है। कंटिन्यूटी तो मैंने दिखाया इसकी ओके आप लोगों को दिखाई दे रही थी, लेकिन इसमें से आवाज़ जो है बहुत कम आ रही है। कहीं ना कहीं इस कॉइल के अंदर प्रॉब्लम ज़रूर है दोस्तों। मैं आप लोगों को साउंड टेस्ट में भी ये दिखाऊंगा करके। दोस्तों, ये जो dome tweeter है इसके अंदर एक छोटा सा फोम लगा होता है जो कि आपको अभी ये दिखाई दे रहा है। इस फोम का काम सिर्फ यही होता है, जो फ्रंट में इसका ये सिल्क डोम होता है उसको दबने से बचाने का। ये यहाँ पर इसमें ऐसे लगा रहता है जो कि इसको दबने से बचाता है। बाकी इसके अंदर ये देखिए, मैं आपको फोकस करके दिखा रहा हूँ इसकी मैग्नेट। फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को दोनों dome tweeter को चेक करके दिखा रहा हूँ। मैंने अपना दूसरा dome tweeter भी निकाल लिया है। एक ये जो dome tweeter है इसकी कंटिन्यूटी तो ओके है, लेकिन जो दूसरा dome tweeter निकाला है उसकी कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, यानी कि इसकी कॉइल कहीं ना कहीं से अंदर से ब्रेक हो चुकी है। ये भी मैं आप लोगों को अभी ओपन करके दिखाऊंगा कि इसमें ये जो कॉइल ब्रेक हुई है उसकी क्या कंडीशन है। एक tweeter ओके, दूसरा ये not okay है। ये देखिए, ओके dome tweeter के बाद अब मैं आप लोगों को not okay, यानी कि जो tweeter मेरा चल नहीं रहा है, ये वाला जो dome tweeter है ये मेरा अभी चल नहीं रहा है, जो मैंने अभी भी निकाला है अपने speaker बॉक्स से, इसको भी मैं आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ। दूसरे वाले dome tweeter की तो कॉइल मैं आप लोगों को दिखा दी। इसकी जो कॉइल ख़राब है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इसकी कॉइल ख़राब कैसे है।
फ्रेंड्स, इस silk dome tweeter की जो कोयल होती है वो हमारे ब्लैक कलर के इस प्लास्टिक वाले केस से चिपकी हुई होती है। ये वाइट कलर की प्लास्टिक में इसका कोयल होल्डर है जो कि इससे पेस्ट हो रखा है, चिपका हुआ है। इसको मैं आप लोगों को निकाल के दिखाता हूँ। ज़्यादा टाइट तो ये पेस्ट नहीं था, ये देखिए बड़ी आसानी से ही ये निकल गया। हल्की सी पेस्टिंग कर रखी है, या फिर ये हो सकता है पेस्टिंग ना हो, ये काफ़ी लंबे समय से लगे होने की वजह से चिपक गया उससे। और इसका सिल्क डोम ये देखिए इस तरीके से बाहर निकल जाएगा। हमारे जितने भी सिल्क डोम होते हैं tweeter, उन सब का जो ये सिल्क डोम होता है उसको आप इस तरीके से निकाल के ठीक कर सकते हैं। अभी आपको मैं इसकी कोयल दिखाता हूँ। कोयल के टर्मिनल से एक पतली सी वायर जाती है, ये इसकी कोयल की ही वायर है जो फ्रंट वाले पर्दे से होते हुए दबी हुई अंदर जाती है। और यहाँ पर इसकी कोयल की ये जो वायर है ये डिस्कनेक्ट हो चुकी है, इसीलिए इसकी कंटिन्यूटी नहीं आ रही थी। ये देखिए दोस्तों, इसकी कोयल की ये हल्की सी वायर टूटी हुई है। वैसे दोस्तों ये वायर इसको सोल्डरिंग करके रिपेयर तो हो सकती है, लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ रिपेयर करने के बाद भी ये कोयल नहीं चलने वाली है, क्योंकि जो पहले वाला tweeter है उसकी कंटिन्यूटी तो ओके है, बट फिर भी उसमें से आवाज़ नहीं आ रही है। इसलिए मैं इस कोयल को रिपेयर नहीं करूँगा। सोल्डरिंग करके ठीक तो कर सकता हूँ, लेकिन लाइफ ये नहीं देगा। मैं चाहता हूँ कि मैं जो ये tweeter लगाऊँ वो उसमें काफ़ी लंबे समय तक सर्विस दे, ख़राब ना हो। तो मैं इस कोयल को रिपेयर नहीं करके दूसरी वाली कोयल लगाने वाला हूँ अपने इस डोम tweeter के अंदर।
फ्रेंड्स, हमारे Woodstock के विंटेज speaker बॉक्स का एक डोम tweeter तो ओके है, लेकिन दूसरा डोम tweeter ओके नहीं है क्योंकि इसकी कोयल ख़राब है, इसलिए ये चल नहीं रहा है। ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है, लेकिन हमारे पास एक उम्मीद की किरण है, वो है ये आफ्टर मार्केट कोयल जो कि मैं ख़रीद के लाया हूँ। मैं आप लोगों को इसके बारे में डिटेल में बताऊँगा और साथ ही इस डोम tweeter को चला के भी दिखाऊँगा। हम लोगों के पास अभी ऑप्शन है इसको जीवित रखने के लिए।